महाराष्ट्र राज्य शिक्षण संस्था महामंडल द्वारा दसवीं और बारहवीं की बोर्ड परीक्षाओं के लिए विद्यालय भवन, क्लासरूम और अन्य सुविधाओं की व्यवस्था न करने हेतु आंदोलन का इशारा आयोजित पत्र परिषद के दौरान महाराष्ट्र राज्य शिक्षण संस्था महामंडल के सरकार्यवाहक रविंद्र फडणवीस द्वारा किया गया। सरकार को हर साल इस राशि की प्रतिपूर्ति करनी होती है, लेकिन पिछले कुछ वर्षों से सरकार ने खर्च की गई राशि की प्रतिपूर्ति नहीं की है। इस राशि को वापस पाने के लिए शिक्षण संस्थानों ने तरह-तरह के निवेदन देकर मंत्रियों से मुलाकात कर और रैलियां कर आंदोलन किया, लेकिन सरकार ने ध्यान नहीं दिया। अंत में सरकार को राशि की प्रतिपूर्ति करनी चाहिए और अदालत को सरकार को ऐसा करने का आदेश देना चाहिए और सरकार को राशि की प्रतिपूर्ति करने के लिए मजबूर करना चाहिए। इसलिए मुंबई उच्च न्यायालय में एक रीट याचिका दायर की गई और अदालत ने सरकार को ऐसा करने का आदेश दिया। हालांकि सरकार ने संस्थानों द्वारा खर्च की गई राशि की प्रतिपूर्ति नहीं की है। अंत में माननीय कोर्ट के आदेश का पालन नहीं करने पर सरकार के खिलाफ अवमानना याचिका दायर की गई थी। इससे बचने के लिए सरकार ने कुछ राशि की मंजूरी का आदेश जारी किया, लेकिन यह आदेश फर्जी निकला। उच्च न्यायालय में सरकार द्वारा दायर उत्तर इंगित करता है कि सरकार प्रतिपूर्ति की राशि का भुगतान करने में असमर्थ है, जिसे कानून के अनुसार संगठन को प्रतिपूर्ति की जानी है। इस राशि को छात्रों से वसूलने और इसके लिए छात्रों से ली जाने वाली राशि की योजना बनाने का प्रयास किया जा रहा है। सरकार से प्राप्त राशि अनुदान नहीं बल्कि संस्थान द्वारा छात्रों के सर्वांगीण विकास के लिए खर्च किए गए अतिरिक्त धन की प्रतिपूर्ति है। इसे वनेतर अनुदान का उपनाम दिया गया है।
महामंडळाने महाराष्ट्र राज्य शिक्षण संस्था महामंडळ हे जवळपास पन्नास वर्ष जुनं महामंडळ आहे मॅनेजमेंट असोसिएशनचं. कैलासवासी वसंतदादा पाटलांनी याची स्थापना केली होती. आमचं नुकतंच सुवर्णमहोत्सवी अधिवेशन ऑक्टोबरमध्ये नाशिक इथे झालं. माननीय शरद पवारांनी त्याचं उद्घाटन केलेलं होतं. गेल्या दोन हजार एकोणीसपासून आजपर्यंत आम्हाला वेतनेतर अनुदानाचा एकही पैसा सरकार शासनाने दिलेला नाही आहे. कंटेम्प पिटिशन टाकलेली आहे. कंटेम्प पिटिशनमध्येही त्यांनी वेगवेगळे रिप्लाय आजपर्यंत फाईल केले, पण पैसे द्यायचा निर्णय, ठोस निर्णय त्यांनी काही घेतलेला नाही. एक निर्णय घेतला, जी आर काढला शासनाने की दोनशे साठ कोटी रुपये आम्ही तुम्हाला, दोनशे अडुसष्ट कोटी रुपये आम्ही तुम्हाला वेतन अनुदानासाठी देतो, पण ते कोर्टाची दिशाभूल करण्याकरता फक्त तो निर्णय काढला होता. आणि त्यातली हास्यास्पद बाब अशी आहे की साधारणतः चौसष्ट हजार सदुसष्ट हजार वेत अनुदानित शाळांना अमाऊंट जी वितरित करायची आहे दोनशे साठ कोटीपैकी ती फक्त साठ कोटी रुपये. आज ज्या परिस्थितीत दोन वर्षापासून आम्ही शाळा चालवतो आहे त्या अतिशय विपरीत परिस्थितीमध्ये आमच्या सगळ्या शाळा चालू आहेत. इलेक्ट्रिसिटी बिलाचे पैसे, कॉर्पोरेशनचे टॅक्स, नगरपंचायतीचे टॅक्स, ग्रामपंचायतचा टॅक्स हेही भरायला आज आमच्याजवळ पैसे नाही आहेत.
विद्युत बिल.
विद्युत बिल तर आहेच.
आणि विद्युत बिल भरलं नाही तर ते विद्युतही कापणार आहे. एकीकडे त्यांनी कोर्टात असं म्हटलेलं आहे की गेल्या दोन वर्षात शाळा बंद असल्यामुळे शाळांचा खर्चच झाला नाही. आणि दुसरीकडे सांगतात की आम्ही ऑनलाईन शाळा चालवत आहे. ऑनलाईनचा खर्च आज आमचा होतोच आहे आणि त्याचे बिलं आम्ही देतोच आहे. पण हे आम्ही किती वर्ष करायचे? आणि कंटेम्प्ट पिटिशनमध्ये सगळ्यात महत्त्वाचा जो भाग होता त्याच्यामध्ये शासनाने एक ॲफिडेविट फाईल केलेला आहे. त्या ॲफिडेविटमध्ये असं म्हटलं आहे की माननीय अजित पवारांनी मार्च दोन हजार वीसच्या झालेल्या बैठकीमध्ये वेतनेतर अनुदान देण्यात येणार नाही यापुढे असा निर्णय घेतला आहे म्हणून सांगितलं. आणि त्यामुळे शाळांचा खर्च भागविण्याकरता प्रत्येक विद्यार्थ्याकडनं हजार रुपये दर वर्षाची फी घेण्याला कोर्टाने अनुमती द्यावी असं म्हटलेलं आहे. आज अनुदानित शाळांमध्ये मुलंच नाहीत. ही परिस्थिती निर्माण झाली आहे. दोन वर्षाच्या ह्याच्यात तर मुलंच नाही मुळात. आणि त्यातल्या त्यात परत पहिली ते आठवीच्या मुलांकडनं कोणतीही फी घेता येत नाही राईट टू एज्युकेशनच्या ह्याच्यात. तरीही धाडस करून शासनाने हा निर्णय घेऊन कोर्टासमोर ठेवलेला आहे. आता याचा निश्चितरित्या परिणाम समाजातील वंचित, सामाजिकरित्या आर्थिकदृष्ट्या जे वंचित आहे या मुलांवर होणार आहे. हे मुलं या फी पायी कधी उद्या शाळेत येणारही नाहीत. आणि शाळांची जी गोची झालेली आहे ती झालेलीच आहे. त्यामुळे आम्ही आता असा निर्णय घेतलेला आहे. आम्ही त्यांना आधीच शासनाला ऑक्टोबरमध्येच कळवलं होतं की तुम्ही सकारात्मक निर्णय घेतला नाही वेतनेतर अनुदान आणि आमच्या इतर मागण्यांबद्दलचा, तर येणाऱ्या बोर्डाच्या परीक्षा आम्ही आपल्या होऊ देणार नाही. आणि त्या दृष्टीने महामंडळाने निर्णय घेतला, तो त्यांना कळवलेला आहे. आज अमरावती आणि nagpur विभागाची बैठक झाली, त्यातही या निर्णयावर शिक्कामोर्तब करण्यात आलेला आहे. आम्ही बोर्डाच्या परीक्षेकरता आम्ही कोणत्याही आमच्या इमारती आमचा कर्मचारी उपलब्ध करून देणार नाही.
राज्य सरकार छात्रों के शैक्षिक और समग्र विकास के लिए जिम्मेदार है, लेकिन राज्य सरकार इस काम को पूरी तरह से नहीं कर सकती और इसलिए निजी संस्थानों ने इस काम को पूरा करने में राज्य सरकार की मदद की और आज महाराष्ट्र राज्य शिक्षा के मामले में सबसे आगे है। निजी शिक्षण संस्थानों द्वारा संचालित प्राथमिक विद्यालयों, माध्यमिक विद्यालयों और उच्चतर माध्यमिक विद्यालयों से गरीब, मध्यम वर्ग और पिछड़े छात्र शिक्षा प्राप्त कर रहे हैं। बच्चों को मुफ्त और गुणवत्तापूर्ण शिक्षा का अधिकार सुनिश्चित करने के लिए सरकार ने एक कानून बनाया है। सरकार के लिए यह मांग करना बहुत बड़ी त्रासदी है कि अदालत छात्रों के सर्वांगीण विकास के लिए आवश्यक राशि की प्रतिपूर्ति करने की बजाय छात्रों को फीस का भुगतान करने का आदेश दे। इसलिए शिक्षण संस्थानों द्वारा आहूत यह आंदोलन छात्रों और उनके अभिभावकों की शैक्षिक प्रगति के खिलाफ नहीं, बल्कि खुद सरकार के खिलाफ है।
छात्रों, उनके माता-पिता और समाज के अन्य वर्गों को इस आंदोलन का सक्रिय रूप से समर्थन करना चाहिए और समुदाय में स्कूल चलाने और छात्रों के समग्र विकास में मदद करनी चाहिए। शिक्षण संस्थानों का एकमात्र उद्देश्य उनके द्वारा खर्च की गई राशि की प्रतिपूर्ति करना नहीं है, लेकिन पिछले कुछ वर्षों से स्कूलों में शिक्षकों के पद रिक्त है। छात्रों को पढ़ाने के लिए शिक्षक उपलब्ध नहीं है। नए शिक्षकों की भर्ती प्रक्रिया पूरी तरह से बंद है। अतिरिक्त शिक्षकों को शिक्षक रिक्तियों में समायोजित करने की प्रक्रिया बंद है। स्कूल के चतुर्थ श्रेणी स्टाफ चपरासी के पद रिक्त है और उनकी भर्ती प्रक्रिया पूरी तरह से बंद है। ऐसे में निजी संस्थान अपनी स्कूल कैसे चला सकते हैं, यह एक बड़ा सवाल खड़ा करता है। इसके लिए सरकार पर दबाव डालना जरूरी है और इसलिए हमने इस असहयोग आंदोलन का आह्वान किया है। कैमरा पर्सन राजकुमार मोड़ के साथ क्षितिजा देशमुख, BCN news, nagpur.